हेलो एव्रीवन, hope you all are fit and fine, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर ट्वेल्फ की एक प्रैक्टिस एकसराइस, आज हम क्या करेंगे, हमें आउटलाइंग्स दी होंगी और हम उसको इंग्लिश में ट्रांस्क्राइब करेंगे, पहले जो ट्रांस्क्राइब पैसेज है, उसक शॉर्टेंट में लिखा हुए इसको हम ट्रांस्क्राइब करेंगे इंग्लिश में तो आप एक पेपर और पन के साथ रेड़ी रही है और जैसे जैसे इसको रीट करें साथ-साथ लिखते जाओ और उसके बाद पैसे के साथ इसको मैच करो और देखो आपकी मिस्टेक्स इस तरह से बेटर प्रैक्टिस कर सकते हूं और आपको प्लेस्मेंट बगारा सब आउटलाइंस की अच्छे से पता चल जाती है स्टार्ट करते हैं फर्स्ट वर्ड है देखिए के साथ आर का हुप लगा है डियर सर्व डैश आई हाफ ओमिट किया हुए इसके बिलीव टू बी के साथ आई बाए यह है सम हे के साथ उपर है इसका सरकल लगा है हाउस यह फर्स्ट प्लेस का वावल है प्यार के साथ प्रो पर टी इन बे वर ली फर्स्ट वर्ड इसका जो फर्स्ट लेटर है केपिटल आएगा इसलिए इह आपर डैश दी हुई है बेवर्ली फ इसके साथ PL का हुग है दिखिए और इसके साथ ST लगा है तो यह पढ़ा जाएगा इसका भी फर्स लेटर कैपिटल आएगा वेवरली हाउस हे के साथ फिर अगेन एस हाउस एंड के आ रहाएगी उसके बाद आउ पढ़ा जाएगा क्राउ थर जी आर के बाद यह पढ़ा जाएगा ग्रे एंड फिर जे ग्रेंज कॉमा एंड दी आर के से पहले वावल है तो य दी साइरे बल डिजाइरेबल हाउस इस बड़ा सरकल है हाउस इस विच आई विश थूदर लाइन है इश तो यह पढ़ा जाएगा वेश आई वेश यू वुड लुक थर्ड प्लेस का वावल है लुक ओवर फॉल स्टॉप इफ यू विल टी के साथ ल का हुक लगा हुए तैल मी जे के साथ स्ट यह जस्ट सेकिंड प्लेस का वावल है वाट यू इस तरह हम जॉइन कर जकते हैं डिजायर डेजायर एस के बाद आई पढ़ा जाएगा डिजायर आई थिंक आई कैन सरकल के बाद यू पढ़ा जाए इस तरह जूइन कर सकते हैं फूल स्ट इफ इट इस लार्जली ग्रैमलोग है और केस ओन दा लाइन है सेकिंड प्लेस का वावल है केस ओफ लो पी यर के साथ आई अगर पढ़ते हैं और पाद में आई तो प्राइस कॉमा एस आई गैदर यह और दी आर है इसमें फर्स प्लेस का वावल है गैदर इट इस इट के साथ एस लगाओ इट इस कॉमा आई नो आई कैन ओफर फर्स प्लेस का वावल है आर का उक लगा है आउफर यू वैल्यू इक्वल टो एनी कॉमा एंड विद एंड विद बड़ा जाएगा उसको एंड विद अर्ली आर और एल है देखिए आर से पहले सेकिंड प्लेस का वावल है और एल के बाद थर्ड प्लेस का अर्ली डिलिवरी दे के साथ अल का उक है ओफदा प्रेमिसिस कॉमा इन ओल केसिस फुल स्टॉप आई ओल के साथ हमने केसिस लगाया जो वावल है वो सेकिंड प्लेस का लगा दिया तो हम वावल को देखकर समझ जाएंगे कि ये वर्ड केसिस है फुल स्टॉप आई सेकिंड प्लेस का वावल है SP के बाद SPECIALIZE IN VALUATION ग्रेम में लोग है BUSINESS B के बाद I का वावल पढ़ा जाएगा फिर S सरकल पढ़ा जाएगा BUSINESS, I AND AND पढ़ा जाएगा ये, AND THIS BR के साथ ING लगा हुए और उसके साथ S लगा हुए BRINGS, NG लगा हुए धाक वाला, BRINGS ME INTO IN T के बाद 3rd place का वावल है INTO, T और CH है ये, TOUCH, WITH, JUST, J के साथ है, ST, JUST, THE, RIGHT, R के बाद आई, पिर T, RIGHT, PEOPLE, ये है, GRAMELO, FOR, YOR, इस तरहां JOIN हो सकता है पी के बाद 2nd place का वाल है, P, R, P, S, इसको पढ़ा जाएगा purpose, full stop, उसके बाद लिखा जाएगा faith, faith, fully, तो कि बाद में वावल आ रहा है, तो पढ़ा जाएगा fully, faithfully, yours, S लग गया साथ में, अगर S नहीं लगता, तो your होता, S लग गया, तो yours बन गया यह तो हो गया, transcription, अब हम next video में समझेंगे, circle और loop, preceding initial hooks, अगर आपको, मेरे यह वीडियो इस तरह डालना पसंद आया है, और आप चाहते हैं कि मैं इस तरह आगे भी, transcription की वीडियो डालती रहूं, तो आप मुझे comment box में लिखके बता सकते हैं, अगर आपने मेरे इस चैनल को subscribe नहीं किया, तो subscribe कर दीजी, bell icon भी दबा दीजी, so that next video upload होते हैं, आपको notification मिल जाए, तो मिलते हैं, next video में, तब तक के लिए, bye bye